नेताओं का अपना अलगी स्वैग रहता है अगर नेता सताधारी पार्टी का हो तो जल्वा अलगी दिखेगा लेकिन कभी-कभी जादा रौब दिखाने के चक्कर में नेताओं की नेतागरी भी निकल जाती है यकीन नहीं होता तो इन तस्वीरों को खुद देख लीजिए गाली पर बीजेपी का स्टीकर लगा है और लगे हैं दो बड़े बड़े हूटर जिनने बजाकर नेताओं जी जिले में अपना रौब दिखाते थे हैरानी की बात तो यह है कि नेताजी ने अपने नीजी गाली पर बीजेपी का स्टीकर चिपकाने के साथ-साथ उस पर हूटर भी लगा डाला था ताकि छेतर में जलवा जारी रहे लेकिन नेताजी इस बात को भूल गए थे कि बीजेपी की सरकार में नियम कायदे सब के लिए बराबर हैं बेशक वो बीजेपी का नेता ही क्यों ना हो चलिए अब आपको बताते हैं कहां पर नेताजी का रौब निकला और गाली का चैलान भी पुलिस ने कर डाला मामला संभल का है जहां बीजेपी नेता हूटर बजा कर अपना रौब दिखाते थे इसी बीच बीच बीजेपी मंडल अद्यक्ष काड़ी का हूटर बजाते हुए पुलिस के सामने से गुजरे जिसे देख पुलिस वालों का दिमाग खराब हो गया बलकि पुलिस वालों तुरंद गाली को रुकवा भी लिया इस दौरान पीजेपी नेता कार ड्राइवर के हवाले करके मौके से भाग निकले इसके बाद पुलिस ने अपनी कारवाई शुरू की बलकि पुलिस ने पहले गाली पर लगे हूटर को उतारा इसके बाद पुलिस ने गाली का 10,000 तारीफ गजब है गालियों पर इस तरह क्या हूटर लगाने पर बैन है बलकि एक कानूनी अपराग भी है लेकिन सत्ताधारी लोग ऐसे ही गैर कानूनी काम करने लगे तो सवाल तो उठने लाजमी है इस खबर पर आपका क्या कुछ कहना है जरूर बताएं और देखते रह उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी